स्टार्ट करते हैं अभी सेशन को। एंड यहाँ पे जो जो मैंने बताए थे, एक CompareTo हो गया, Substring हो गया, इसके कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। सबसे पहला हमारा यहाँ पे जो है स्ट्रिंग का फंक्शन, जो कि था पहला CompareTo. इसी में सबसे ज्यादा दिक्कत होती है, इसका एक एग्जांपल लेके मैं समझाता हूं, समझना। तो देखो CompareTo क्या करता है, it compares two strings lexicographically. अगर पूछा जाए CompareTo फंक्शन क्या करता है तो क्या बताओगे, इट कंपेयर्स टू स्ट्रिंग्स, यहां पे आता है लेक्सिकोग्राफिकली। लेक्सिकोग्राफिकली का मतलब ये होता है letter by letter, okay, alphabetically या फिर letter by letter. Letter by letter का मतलब क्या, ध्यान देना यहाँ पे। अब इसको समझते हैं एग्जाम्पल के हेल्प से। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो यहाँ पे तुम्हारे सामने दो स्ट्रिंग लिए गए, स्ट्रिंग हमने ले लिया एक, अगर मान लो हमने ले लिया एक बैट और दूसरा हमने ले लिया स्ट्रिंग बी, ये हो गया हमारा बॉल। नाउ ऐसे केस में अगर हम यहाँ पे CompareTo फंक्शन का यूज करेंगे तो ये क्या करेगा ये बताना है हमको। तो ए को बी से कंपेयर करना है, इसका आउटपुट क्या आएगा, अगर ये मान लो एसओपी में लिख दिया जाए एसओपी, तो यहाँ पे क्या आउटपुट आएगा हमको ये बताना है। कैसे प्रोसेस होगा ध्यान देना। यहाँ पे ये कैरेक्टर बाय कैरेक्टर चेक करेगा। ये देखो यहाँ पे है बैट, पहला वाला ए तुम्हारा बैट है और बी में तुम्हारा क्या है, बी ए एल एल, इस तरह। तो ये कैरेक्टर बाय कैरेक्टर देखता है। सबसे पहले ये बी को देखेगा तो बी और बी सेम है, ए और ए सेम है, एक एक कैरेक्टर को पकड़ेगा, बी और बी सेम आ गए, ए और ए सेम आ गए। डिफरेंट कहां पे हुआ, डिफरेंट होता है तुम्हारा टी पे और एल पे। टी और एल पे ये अलग अलग हो गया। अब यहां टी और एल अलग अलग हो रहा है तो यहां पे अब ये निकालेगा दोनों का डिफरेंस। इसका काम करने का तरीका समझना, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर ये दोनों को चेक करेगा। सबसे पहला character same, second character same, third character T पे आया, देखा वहां टी है यहां एल है, बस ये दोनों कैरेक्टर को उठाएगा और क्या करेगा, पहले वाले टी कैरेक्टर की वैल्यू को ये माइनस कर देगा आगे वाले एल कैरेक्टर की एस्काई वैल्यू से। अब तुमको यहाँ पे यही समझना है इनका एस्काई वैल्यू क्या होगा। तो इनका एस्काई वैल्यू भाई हम निकाल लेते हैं। एस्काई वैल्यू समझना, एस्काई वैल्यू जो इनका होगा, ए तुम्हारा होता है स्मॉल है सारे, तो ए तुम्हारा शुरू होता है 97 से, तो ए होगा B C D E F G H I J K L M N O P Q R S, फिर उसके बाद T U V W X Y Z, इस तरह निकाल लो। तो यहाँ पे कितना आएगा, ये हो जाएगा 97, फिर 98, फिर 99, 100, 101, 102, 103, 104, इस तरह निकालोगे तो ज्यादा सही रहेगा मेरे हिसाब से, बिकॉज गलती के चांस कम हो जाएंगे, अदरवाइज गलत भी कर सकते हो तुम वहां पे, और एक दो मार्क्स के लिए गलती मत करना। तो यहाँ पे आ जाएगा इतना 109, 110, 111, 112, 113, मैं सारे लिख दे रहा हूँ, 115 हो जाएगा, 116, 117, 118, 119, ये हो जाएगा 120, 121, 121 हो गया और 120। तो ये तुम्हारे एस्काई कोड्स होते हैं। तुम्हें किस किस का चाहिए, तुम्हें टी का चाहिए और एल का चाहिए। सो टी का देखो यहाँ पे कितना, टी का है 116, एल का देखोगे कितना है, एल का है 108, तो 116 माइनस 108 कर लो, यहाँ पे 116 माइनस 108 कितना आ जाएगा, ये 8 आ जाएगा सीधे सीधे, और पॉजिटिव का 8 क्योंकि पहले वाला नंबर बड़ा है तो ये तुमको दे देगा 8। तो यहाँ पे आउटपुट क्या निकल के आया, 8 आ गया, 8 इज योर आंसर। समझ में आया कि नहीं आया?
समझ में आ गया ना? तो इस तरह तुम्हारा CompareTo फंक्शन काम करता है। एक और एग्जांपल देखते हैं इसके। नाउ इसका देखो, यहाँ पे क्या होगा, अगर हम लेते हैं A dot CompareTo B, यहाँ पे क्या आउटपुट आएगा बताओ। यहाँ पे देखो क्या करेगा, ये वर्ड बाय वर्ड कंपेयर करेगा लेटर बाय लेटर। तो ये लेगा Thursday, T H U R S D A Y, और ये लेगा Tuesday, T U E S D A Y. यहाँ पे ये लेटर बाय लेटर दोनों को चेक करेगा। सबसे पहला लेटर यहाँ पे आ जाएगा टी, ये टी सेम है। फिर उसके बाद ये देखेगा यहाँ एच है, यहाँ यू है, तो जहाँ इसको डिफरेंट मिलेगा दोनों का ये डिफरेंट कैरेक्टर उठाएगा। ए वाली स्ट्रिंग पहले आई है तो इसलिए ए वाले का जो डिफरेंट कैरेक्टर है वो आएगा पहले, यानी कि एच आया पहले, माइनस बाद वाली स्ट्रिंग का ये वाला कैरेक्टर आएगा बाद में, ये आ जाएगा तुम्हारा इस तरह यू. नाउ इन दोनों के एस्काई देखो, एस्काई मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पे। एच का तुम्हारा कितना है, एच का आया 104। ये तुमको ऐसे लिख के निकालना पड़ेगा रफ वर्क में, अगर निकाल लोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। बाकी अगर ऐसे निकाल सकते हो मन में काउंट करके तो भी गलत मैं नहीं कहूँगा, वैसे भी निकाल सकते हो। तो एच का आ जाएगा तुम्हारा 104 और यू का आ जाएगा 117। ओके, ये आ गया 117 और 104। तो एच का लिखा 104 माइनस ये आ गया 117, माइनस कर लो, ये आएगा माइनस का 13, ध्यान रखना प्लस माइनस में यहाँ डिफरेंस रखना, ये आएगा तुम्हारा माइनस का 13। तो माइनस का 13 is your final answer, minus thirteen is your final answer. तो यहाँ पे CompareTo निगेटिव वैल्यू कब देता है, पीछे वाली स्ट्रिंग का अल्फाबेटिकली छोटा साइज होगा, एच तुम्हारा पहले आता है, यू बाद में आता है, इसलिए निगेटिव वैल्यू आ गया। अगर पीछे वाला ग्रेटर होता, बड़ा स्ट्रिंग होता, तो यहाँ पे इस तरह आता, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज देखो, एक और इसके बारे में ट्विस्ट कहते नहीं है, ट्विस्ट, यहाँ पे एक ट्विस्ट आता है। ट्विस्ट ये है कि CompareTo एक और भी काम करता है, CompareTo एक और भी काम करता है, वो भी समझ लो भाई। CompareTo के केस में एक चीज और होती है, that when two strings are identical, जब ये दो स्ट्रिंग्स आइडेंटिकल होंगी, ओके, या एक स्ट्रिंग दूसरे स्ट्रिंग की सब स्ट्रिंग होगी, तब ये क्या करता है, then it finds the difference between length of two strings, तब ये दोनों स्ट्रिंग के बीच का लेंथ का डिफरेंस निकाल लेता है, ये करता है। नाउ देखना, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल ए में लिया मैंने, ये ले लिया डोंकी, और यहाँ पे बी में मैंने ले लिया डॉन। नाउ अगर मैं तुमसे कहूँ कि यहाँ पे लिखा मैंने A dot CompareTo, A dot CompareTo और यहाँ पे दे दिया बी, तो बताओ इसका आउटपुट क्या आएगा। अगर ये मैंने एसओपी में लिख दिया पूरा, ये मैंने एसओपी या सिस्टम आउटपुट प्रिंट में लिख दिया, सो क्या आउटपुट आएगा यहाँ पे। पहली बात तो यहाँ पे दोनों सेम है, आइडेंटिकल स्ट्रिंग है, बिकॉज दोनों में first letter same, second letter same, third letter same. CompareTo ने देखा अरे भाई इसमें कुछ डिफरेंट तो है नहीं, क्या करें, तो इसने कहा भाई लेंथ को माइनस करके हम डिफरेंस तो बताएँगे। तो इसने पहला वाला स्ट्रिंग लिया, इसका लेंथ कितना है, इसका लेंथ है पहले वाले स्ट्रिंग का 1 2 3 4 5 6, ये है 6, माइनस करेगा बाद वाले स्ट्रिंग के लेंथ से, वो है थ्री, तो सिक्स माइनस थ्री करके ये दे देगा तुमको three. So three is the answer. तो इस तरह ये काम करता है CompareTo फंक्शन। काफी इंपॉर्टेंट है भाई, बता रहा हूं बार बार मैं, बिकॉज ये तुम्हारा क्वेश्चन आ सकता है एंड इस तरह तुमसे पूछ भी सकता है। सो यहाँ पे ये ट्विस्ट है, अगर यहाँ पे स्ट्रिंग आइडेंटिकल होंगी तो यहाँ पे ये फिर लेंथ का डिफरेंस तुमको बताने लगता है। फिर इसके बाद एक Substring Function यहाँ पे है, इसका आउटपुट बताना है क्या आएगा। Substring Function है Amplify Learning dot Substring five comma twelve. तो यहाँ पे इसका आउटपुट निकालने के लिए देखो क्या होता है। Substring Function का काम ये होता है कि एक बड़ी स्ट्रिंग में से टुकड़ा निकाल के ले आता है, जिसे कहते हैं नहीं जाके चांद का टुकड़ा तोड़ लो। तो यहाँ पे Substring का काम क्या होता है, ये बड़ी सी स्ट्रिंग में से टुकड़ा निकाल के ले आता है। बड़ी सी स्ट्रिंग हमारी कौन सी है, Amplify Learning. यहाँ पे इसमें से टुकड़ा निकाल के लाना है। टुकड़ा कहां से कहां तक का चाहिए ये बता दिया गया है, तुमको डिमांड कर दिया गया है, हाँ चांद में यहां से यहां तक का टुकड़ा तुमको चाहिए। तो Substring में ये होता है स्टार्टिंग इंडेक्स, ये होता है एंडिंग इंडेक्स, ये होता है स्टार्ट इंडेक्स, ये होता है एंड इंडेक्स। दोनों दिए हैं तो स्टार्ट और एंड। अच्छा यहाँ पे ध्यान रखना, एंड इंडेक्स से एक कम तक इस Substring मिलती है, एंड से एक कम तक ही Substring तुमको चाहिए। ये देखो क्या होगा यहाँ पे, इंडेक्सेस लिखो, यहाँ पे क्या आएगा, ये हो जाएगा zero one two three four five six और उसके बाद सेवन, यहाँ पे स्पेस भी होगा, ध्यान रखना भाई, यहाँ पे स्पेस भी है तो स्पेस का भी एक इंडेक्स काउंट करोगे, seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen और फिफ्टीन, तो ये आएगा। नाउ ट्वेल्व से एक कम तक, ट्वेल्व से एक कम तक, याद रखना ट्वेल्व जहां पे है इससे एक कम तक ही तुमको Substring चाहिए, यानी कि यहां तक तुम्हें Substring मिलेगी। कहां से मिलेगी, फिफ्थ वाले इंडेक्स से, स्टार्टिंग वाला लोगे, एंड वाला नहीं लोगे। तो यहां से स्टार्ट होगा एफ से, तो बस क्या आ जाएगा तुम्हारा, ये आएगा answer F Y F Y L E A R. Okay, कुछ अलग ही यहाँ पे आ रहा है बट यही आएगा जो है। यहाँ पे output will be F Y और स्पेस भी आएगा, फिर उसके बाद L E A R, F Y lear. So now this is the output of Substring. तो Substring ऐसे काम करता है। अच्छा, Substring का एक और भी तरीका होता है। Substring तुम्हारा अगर इसमें सिर्फ एक इंडेक्स हम पास करेंगे तो ये इंडेक्स क्या होती है, it is the starting index, it is the starting index. ये कब होगा, in case of, in case of one parameter. जब एक ही तुम इसमें पैरामीटर पास करोगे तब भी ये काम करेगा, तब भी ये काम करेगा, और इसका ये वाला स्टार्टिंग इंडेक्स तब हो जाता है। नाउ ये क्या करेगा, जो तुम्हारा स्टार्टिंग इंडेक्स है वहां से लेकर पूरा एंड तक बाकी पूरा Substring दे देता है, ये इसका काम है। तो नाउ यहां पे इंडेक्सेस देखो, zero one two three four five six, उसके बाद ये आ गया सेवन। अच्छा यहाँ पे सेवन मैंने लिया है तो स्पेस भी आएगा, ध्यान रखना ये चीज, यहाँ पे स्पेस भी ले लेगा। यहाँ पे एक्चुअली मुझे एट लिखना चाहिए था, तो उसके बाद eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen ये आएगा। नाउ यहाँ पे आउटपुट देखो क्या आएगा, यहाँ पे आउटपुट हो जाएगा तुम्हारा, output will be अगर ये मार्जिन है तो मार्जिन से स्पेस आएगा पहले, स्पेस भी है वहां पे, ध्यान रखना, स्पेस आएगा, फिर उसके बाद लर्निंग। मार्जिन से ऐसे करके मत लिखना, मार्जिन से एक स्पेस आएगा, फिर उसके बाद लिख के आएगा लर्निंग, फिर उसके बाद लिख के आएगा लर्निंग। स्पेस भी है यहाँ पे, ध्यान रखना भाई इस बात का, लर्निंग। तो ये आ जाएगा स्पेस लर्निंग, हाँ स्पेस और लर्निंग, यहाँ स्पेस रहेगा, यहाँ पे स्पेस रहेगा बिकॉज वहां पे सेवेंथ इंडेक्स पे स्पेस भी है। So now this is the final answer. चलो एक और हर्ष ने यहाँ पे क्वेश्चन दिया है, इसको कर लेते हैं। अब ये क्वेश्चन है, इसका आउटपुट बताओ क्या आएगा। नाउ यहाँ पे सबसे पहले तो ये समझो कौन सी चीज किसके अंदर है, किसको पहले सॉल्व करनी है। जैसे मान लो एसओपी के अंदर लिखा है अमेजन, ये तुम्हारा पहला स्ट्रिंग हो गया, okay, this is string one, ये तुम्हारा पहला स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग वन में तुम्हें क्या करना है, डॉट Substring, इसमें तुमको लगाना है Substring Function. तो Substring Function लगेगा इसमें। Substring तुम्हें कहां से कहां तक, जीरो से फोर तक का चाहिए। तो यहां पे देखो जीरो वन टू थ्री फोर, ये आ जाएगा, ओके, ये आ जाएगा तुम्हारा जीरो वन टू थ्री फोर। तो ये तुम्हें फोर से कम तक लेगा, ए एम ए जेड तक लेगा, जीरो से लेके जेड तक, ओके, ये आ गया इतना। फिर उसके बाद आगे कह रहा है कॉन्कैट। कॉन्कैट का मतलब कुछ नहीं होता, कॉन्कैट का मतलब होता है बस प्लस कर दो, प्लस करना है दोनों स्ट्रिंग्स को आगे पीछे। फिर उसके बाद हैकिंग डॉट Substring फोर, ये आ जाएगा, फोर से Substring लेना है। तो ये तुम्हारा सिर्फ स्टार्टिंग इंडेक्स बता रहा है, यहां से एंड तक पूरा। तो यहां पे देखो क्या होगा, ये आ जाएगा तुम्हारा zero one two three four five six. तो यहां पे फोर से कह रहा है तो फोर से लो, फोर से, फोर से लेके आखिर तक पूरा, फोर से लेके आखिर तक पूरा। यहां से आईएनजी मिलेगा, यहां से मिलेगा अमेज, ये मिला अमेज। और उसके बाद डॉट हमें करना है कॉन्कैट, और आगे क्या मिल रहा है, आगे मिल रहा है आईएनजी, ये मिल रहा है आईएनजी। तो कॉन्कैट क्या करेगा, सिंपल प्लस कर देता है दोनों को, जोड़ देगा दोनों स्ट्रिंग्स को। ऐड मतलब मैथमेटिकल ऐड नहीं होगा, आगे पीछे जुड़ जाएंगे। तो आउटपुट क्या आएगा, the final output will be, यहां पे आ जाएगा अमेजिंग। तो अच्छा क्वेश्चन भी था and it was amazing question. Capital में मत लिखना, ध्यान रखना, कैपिटल में लिखोगे मार्क्स कटेंगे वहां, स्मॉल में ही लिखना, स्मॉल लेटर्स में जैसा है वैसे ही। अगर वहां पे अपर केस में कन्वर्ट नहीं किया तो स्मॉल केस में ही ये प्रिंट होगा। अगर यहाँ पे CompareTo में ऐसा कुछ आ जाए, ये एग्जाम्पल दिया है एंड इसका आउटपुट देखते हैं क्या आएगा। कंप्यूटर क्या करेगा, बी ए एल एल को कंपेयर करेगा बी ए टी के साथ, और यहाँ पे एल एक्चुअली कैपिटल है, एल कैपिटल हो जाएंगे, एल ये कैपिटल है ऊपर वाले। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे भी लॉजिक सेम है, बी को कंपेयर किया बी से, केस सेम है दोनों का, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। ए को चेक किया ए से, यहां भी सेम है दोनों, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत उसको दिखी कहां पे, एल और टी में। यहां एल तुम्हारा अपर केस में, पहली बात अलग तो है, ये अपर केस भी है, और ये तुम्हारा टी, तो इन दोनों को पकड़ेगा। यहां से मिलेगा उसको कैपिटल एल और यहां से उसको मिलेगा माइनस स्मॉल टी, तो दोनों का एस्काई वैल्यू वो माइनस करेगा। तो कैपिटल एल का एस्काई अगेन तुमको निकालना पड़ेगा सेम तरीके से, तो कैपिटल एल का एस्काई कितना आएगा वो तुमको निकालना पड़ेगा, यहाँ पे इस तरह आएगा, देखो ये हो जाएगा A B C D E F G H I, फिर उसके बाद जे के एल, एल तक ही निकालना हूं मैं, बाकी का तुम लोग चाहो तो देख लेना बाद में। ये शुरू होता है तुम्हारा 65 से, इस कैपिटल वाले 65, 66, 67, 68, 69 और 70, फिर उसके बाद 71, 72, 73, उसके बाद 74, 75 और 76। 76 आ गया कैपिटल एल का, तो 76 ये तुम्हारा कैपिटल एल का है, माइनस कर लो, 76 कैपिटल एल का हो गया, माइनस स्मॉल टी का कितना हो गया, स्मॉल टी का तुम्हारा है कहां गया 116, माइनस करो 116, तो माइनस कर लो, बड़े में से छोटे को माइनस करो, 116 माइनस 76, 6 माइनस 6 0 आ जाएगा, 11 माइनस 7 आ जाएगा तुम्हारा 4, तो 40 आ जाएगा, और 40 तुम्हारा माइनस का आएगा बिकॉज बड़ा नंबर तुम्हारा माइनस का है, तो यहां पे आंसर विल बी माइनस 40, तो this is your final answer. यहाँ पे माइनस फोर्टी तुमको मिलेगा। तो समझ गए होगे अभी CompareTo कैसे काम करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन तुम्हारा CompareTo वाला है और Substring वाला है, बिकॉज ये पूछा जा सकता है तुमसे आउटपुट में। 90% टाइम मैं कह रहा हूँ, 90% टाइम मायने रखता है, 90% Substring का आउटपुट पूछता है और दूसरा तुम्हारा CompareTo का, बिकॉज ये टफ होते हैं कंपेरेटिवली, तो इन्हीं के आउटपुट आते हैं Substring का और ये तुम्हारा CompareTo का, इन्हीं के आउटपुट ज्यादा पूछे जाते हैं। Sir CompareTo and equal same होता है क्या? ना, सेम नहीं होता, दोनों इक्वालिटी चेक करते हैं लेकिन अलग-अलग तरीके से, दोनों का रिटर्न टाइप अलग-अलग है। CompareTo क्या करता है, इट रिटर्न, ये इंटीजर वैल्यू रिटर्न करता है, रिटर्न आईएनटी, और इक्वल्स क्या करता है, रिटर्न बुलियन, ये बुलियन रिटर्न करता है। Equals function only checks for equality, और वहीं पे CompareTo ये क्या करेगा, it compares two strings lexicographically, ये लिख दोगे 2 मार्क्स मिल जाएंगे, ये मतलब होता है it compares two strings alphabetically. So I hope ये डिफरेंस भी तुम लोग को समझ में आया होगा। इस तरह क्वेश्चन आते हैं, difference between CompareTo equals पूछ लेगा, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो इसको स्टार बना देते हैं। CompareTo और इक्वल्स में डिफरेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत चांस है, मतलब ये गारंटी तो नहीं ले सकते ये आएगा ही आएगा, बट काफी चांस होता है कि ये क्वेश्चन तुमको देखने को मिल जाए।